हे फ्रेंड्स ये है दिसंबर की ठंड भरी चांदनी रात। कितना अच्छा लग रहा है ना? सो, मैंने मेरी सासू माँ से पूछा कि डिनर में क्या बनाऊँ तो उन्होंने बोला पत्ते गोभी का पराठा। तो फिर क्या था? मैं लग गई काम पर।
तेरे पास कोई और रास्ता है?
फिर मैंने लिया आटा उसमें डाला ग्रेटेड कैबेज लहसुन मेरी ज़ुबान जैसी तीखी मिर्च। ज़िंदगी भले ही बेरंग हो बट पराठे में रंग भरने के लिए खूब सारा हरा धनिया। मेरे पति के प्यार जितना चुटकी भर नमक
अरे कहना क्या चाहते हो?
हल्दी धनिया पाउडर काली मिर्च पाउडर जीरा पाउडर लाल मिर्च और दो चम्मच ऑयल। इसके बाद इन सबको मैंने किया मिक्स। फिर याद आया कि सासू माँ को गैस की प्रॉब्लम हो रही है तो मैंने डाला अजवाइन मंगरेल और पति के प्यार जितना चुटकी भर हींग।
शाबाश बेटा।
फिर मैंने गुथे हुए आटे के गोल गोल लड्डू बनाए। आप सोचेंगे पराठा बना रही थी, लड्डू क्यों बना रही है? अरे भाई, लड्डू जैसे गोल करने के बाद ही तो बेलूँगी। तो ये देखिए, ये बन गया गर्मा गर्म पराठा, जिसको खाने के बाद सासू माँ ने बोला, गैस हो रही है। तो सुबह के नाश्ते के लिए चना और मटकी भिगो देना, मैं वही खाऊँगी। तो नाश्ते के लिए मैंने चना और मटकी भिगो दिया था। तो सासू माँ की फरमाइश पर सुबह के नाश्ते के लिए बनाया मैंने चना मटकी चाट, और मैं ये रेसिपी आपके साथ भी शेयर करने वाली हूँ। इसके लिए आपको चाहिए भीगा हुआ चना, मटकी, बारीक कटा हुआ एप्पल, थोड़ा हेल्दी बनाते हैं, प्याज, हरी मिर्च, थोड़ा सा खट्टा नींबू, काला नमक और काली मिर्च पाउडर। फिर इसको कर लिया मिक्स खूब अच्छे से। बस दो मिनट में हेल्दी डाइट वाला चना मटकी चाट तैयार है। आप कमेंट करके बताइएगा कि ये चाट मेरी सासू माँ को पसंद आया होगा या नहीं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, like share and subscribe.